बड़ी खबरें कौन सी हैं, त्रिमूर्ति सेगमेंट में क्या खास है, आइए शरद से जानते हैं, स्टॉक्स डिस्कस करते हैं। शरद गुड मॉर्निंग, बताएं त्रिमूर्ति सेगमेंट में आज क्या है।
जी बिल्कुल, सबसे पहले जो है हॉस्पिटल स्टॉक Shalby फोकस में रहने वाली है। ऑपरेशनल अपडेट इंपॉर्टेंट आई है, लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि Vijay Kedia जी को जो है एस इन्वेस्टर हैं और उनको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में जो अपॉइंट किया गया है, उनका होल्डिंग लगभग सात लाख शेयर्स का है, जो ट्रांसलेट करता है पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट इक्विटी का। और कंपनी की गाइडेंस भी अच्छी आई है, जहां पे वो चार नए ऑर्थोपेडिक सेंटर्स जो हैं खोलने वाले हैं चौथे तिमाही में। और आंकड़ों की बात करें तो पैट में लगभग सिक्सटी फोर परसेंट का ग्रोथ आया है और मार्जिन्स में भी एक सरप्राइज ग्रोथ देखने मिला है, लगभग दो सौ तीस बेसिस पॉइंट्स का बढ़ के एटीन पॉइंट थ्री परसेंट आया है। अब इसके वैल्यूएशंस भी देखें तो ऑलमोस्ट नाइनटीन टाइम्स उनके F Y twenty four P numbers देखने मिल रहे हैं और अपने पीयर सेट से अभी भी थोड़ी अंडर वैल्यूड स्टॉक है। दूसरा स्टॉक फोकस में रहेगा Prestige Estates. यहाँ पे क्यू टू ऑपरेशनल अपडेट बहुत स्ट्रॉन्ग आई है, क्वार्टरली सेल्स जो है सिक्सटी सिक्स परसेंट की बढ़ोतरी देखने मिली है। और वहीं अगर कलेक्शंस की बात करें तो वहाँ पे सिक्सटी एट परसेंट का growth year on year basis पे देखने मिला है। लॉन्चेस में की बात करें तो लगभग पाँच प्रोजेक्ट्स जो है लॉन्च हुए हैं इस तिमाही में। और ऑपरेशनल अपडेट्स जो है आपके रियल्टी स्टॉक्स में कल जो देखा ओबरॉय रियल्टी में, और यहाँ पे भी जो है एक अच्छी जो है मूवमेंट देखने मिल रही है। और तीसरा स्टॉक ऑफकोर्स रहने वाला है ZEE Entertainment. और यहाँ पे जो है कल जो थे अहम डील हुई थी जहाँ पे इन्वेस्को ने लगभग पाँच करोड़ शेयर से ज़्यादा की बिकवाली की। और लेकिन जो इंपॉर्टेंट बायर्स हैं उन पे फोकस करते हैं तो यहाँ पे डोमेस्टिक बायर्स में आपके है Edelweiss mutual fund, Aditya Birla Sun Life mutual fund, Tata mutual fund और टाटा ए आई ए इंश्योरेंस। अगर फॉरेन बायर्स की बात करें कल की ब्लॉक डील में तो वहाँ पे जो है Societe Generale, Nomura, Morgan Stanley, Bank of America और एवेंडस कैपिटल और सिटी ग्रुप जैसे दिग्गज प्लेयर्स जो है यहाँ पे पार्टिसिपेट किए हैं। अब आगे जाते हुए इंपॉर्टेंट बात ये होगी कि जो लास्ट वीक थी जी के जो शेयर होल्डर्स ने नोट दे दी थी, सीसीआई की भी अप्रूवल आ गई थी सोनी की मर्जर के साथ, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट स्टोरी है जो प्ले आउट हो सकता है।
चलिए इन सारे स्टॉक्स को डिस्कस करते हैं थोड़ा ट्रेड के पॉइंट ऑफ व्यू से, और मैं जाऊंगा गुरलीन के पास। ZEE Entertainment, ZEE Entertainment कल सुबह गुरलीन हमने यहाँ पे स्वदेश पे यही डिस्कस किया था, जिस हिसाब से माहौल बन रहा है, जो फंडामेंटल्स बन रहे हैं और चार्ट में जिस हिसाब से स्टॉक दो सौ बीस वाला धीरे धीरे दो सौ पचासी जाके वापस दो सौ छप्पन पे जो ब्लॉक डील घटी थी उसमें प्रोबेबिलिटी आपकी पैसे बनने की थी, इसलिए काफ़ी लोगों ने उस जोन में लिया भी, हालांकि खुला ही ऊपर था, हाँ पैंसठ के आसपास मिल गया होगा I am sure. अभी ये दो सौ सत्तर पर ट्रेड कर रहा है, बट छः महीने का या तीन महीने का देखें तो दो सौ पचासी होके आया है। ZEE Entertainment में क्या करना चाहिए इस समय? तो टेलविंड्स काफ़ी आ गई हैं, बड़े लोगों ने खरीदारी भी की कल। ये देखिए दो सौ चौंतीस पैंतीस वाला दो सौ ऊपर में पिचासी गया था। अभी क्या करना चाहिए इसमें, कैसा ट्रेड बन रहा है गुरलीन?
अगर हम ZEE Entertainment की बात करें तो फिलहाल के लिए ये अपनी की एवरेजेस से भी ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो अगर जिन भी लोगों की इसमें लॉन्ग पोजीशंस हैं उनके लिए यही सजेशन रहेगा दैट वो अपने लॉन्ग्स को यहाँ पर ट्रेल करें। और अगर इसके बाद कोई ज़्यादा फेवरेबल रिस्क टू रिवॉर्ड के साथ लॉन्ग पोजीशन बनाना चाहता है तो वो एक्चुअली एक ब्रेकआउट लेवल पर होगा जो अराउंड 297 का लेवल है। इधर वहां पर बाय कर सकते हैं या फिर अगर उस उस लेवल का रिटेस्ट होता है वहां पर भी बाय कर सकते हैं एक लो रिस्क एंट्री के लिए। और इसका जो टारगेट है वो रहेगा 345 से लेके 360 रुपीस का इन ZEE Entertainment.
5 टू 360 तक के टारगेट्स यहाँ पर न्यूज़ फ्लोज हैं, जिसके चलते फोकस में दो दिनों से ZEE Entertainment को हम डिस्कस भी कर रहे हैं। लेकिन डिस्कस अजय हमें डिफेंस भी करना चाहिए, क्योंकि डिफेंस एक्सपो जो कि पाँच दिवसीय है प्रोग्राम, और वहाँ से भी काफ़ी अच्छे टेकअवेज आ रहे हैं।
जबरदस्त डिम्पी, ऐसा लग रहा था।